Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है foreign trade and balance of payments. Examination point of view से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, बिकॉज मैं आपका छोटे से छोटा कॉन्सेप्ट पूरे डिटेल में समझाऊंगा। I am sure आपका एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए, टेलीग्राम पे जाओ, वहां पे सर्च करो Malik Tutorial और उस ग्रुप को ज्वाइन करो। और अगर आप मेरे complete video lectures on mathematics, statistics and economics देखना चाहते हो, Malik Tutorial पे क्लिक करो, प्लेलिस्ट ऑप्शन में जाओ, वहां पे आपको सारी प्लेलिस्ट डिटेल Video lectures की भी एंड MCQ'S की भी मिल जाएंगी। नाउ सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ट्रेड होता क्या है। Trade refers to the action of buying, selling or exchanging goods and services between people, companies, countries and other entities. Trade simply क्या होता है? Exchange of goods and services. जब हम गुड्स एंड सर्विसेज को बेचते भी हैं और खरीदते भी हैं, और ये ट्रेड किनके बीच में होता है? पीपल्स के बीच में भी हो सकता है, कंपनीज के बीच में भी हो सकता है, या कंट्रीज के बीच में भी हो सकता है। नाउ अगर हम एट प्रेजेंट की बात करें, trade is a very powerful instrument of economic integration. इस वक्त पूरी दुनिया जुड़ी हुई है बिकॉज ऑफ ट्रेड। इस वक्त जो है जे एंड के ट्रेड की वजह से दिल्ली के साथ कनेक्टेड है, मुंबई के साथ कनेक्टेड है। और अगर हम इंटरनेशनल लेवल पे करें, पूरी दुनिया की कंट्रीज इस वक्त एक दूसरे के साथ ट्रेड करती हैं। नाउ अगर हम ट्रेड की टाइप्स की बात करें, ट्रेड को हम क्लासिफाई करते हैं as internal trade and international trade. Now internal trade क्या होता है? जब exchange of goods and services within the political and geographical boundaries of nation takes place होता है, यानी कि जब हम गुड्स एंड सर्विसेज की बाइंग एंड सेलिंग कहां करते हैं? Within the political and geographical boundaries of nation. एक नेशन की पॉलिटिकल एंड जियोग्राफिकल बाउंड्रीज के अंदर, जैसे जे एंड के और मुंबई या जे एंड के एंड दिल्ली, इनके बीच में जो ट्रेड है वो क्या है? Internal trade. इसी तरह से जब हम इंटरनेशनल ट्रेड की बात करते हैं तो इंटरनेशनल ट्रेड में कंट्रीज इन्वॉल्व होती हैं। Between two or more countries के बीच में जो भी ट्रेड होता है, जो भी exchange of goods and services होता है, उसको हम क्या कहते हैं? International trade. ओके, नाउ जो हमारे पास इंटरनल ट्रेड है इसको हम डोमेस्टिक ट्रेड या होम ट्रेड भी कहते हैं, और जो हमारे पास इंटरनेशनल ट्रेड है इसी को हम फॉरेन ट्रेड या एक्सटर्नल ट्रेड भी कहते हैं। तो यह था हमारे पास एक short view trade and types of trade. Next हमारे पास जो टॉपिक है वो है balance of trade and balance of payments. सबसे पहले हम बात करेंगे बैलेंस ऑफ ट्रेड की। Now balance of trade is a financial statement that captures the nation's import and export of commodities with the rest of the world. Now balance of trade को हम शॉर्ट में BOT भी कहते हैं। बैलेंस ऑफ ट्रेड सिंपली एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, किसकी? ट्रांजैक्शंस की relating to import and export of commodities. जो भी हम कमोडिटीज या इंपोर्ट करते हैं या एक्सपोर्ट करते हैं उनकी जो ट्रांजैक्शंस होती हैं उसको हम लिखते हैं, एक स्टेटमेंट प्रिपेयर करते हैं और उस स्टेटमेंट को हम क्या कहते हैं? Balance of trade. Next point हमारे पास क्या है? It records only merchandise transactions. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है ये सिर्फ मर्चेंडाइज ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड कर सकता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है balance of trade is a financial statement of only visible goods. जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है ये सिर्फ विजिबल गुड्स की जो ट्रांजैक्शन होती है, जो इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट होता है, सिर्फ उसी को रिकॉर्ड कर सकता है। नाउ अब ये विजिबल गुड्स कौन से गुड्स होते हैं? ऐसे गुड्स जिनको हम छू सकते हैं, जैसे हमारे पास मोबाइल फोन है। जब आप किसी दूसरी कंट्री से मोबाइल फोन मंगवाओगे तो आपको ये दिखेगा, या कोई मशीनरी है, ठीक है। अगर हम सर्विसेज की बात करें, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं और मेरा कोई स्टूडेंट अमेरिका का है, ठीक है, मैं उसको सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं, बट आप मेरी टीचिंग को टच नहीं कर सकते हो। तो सर्विसेज क्या है? ये इनविजिबल गुड्स हैं और बैलेंस ऑफ ट्रेड में वो इंक्लूड नहीं होता है। कभी कभार इसके रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नाउ बैलेंस ऑफ ट्रेड को हम किस तरह से कैलकुलेट करते हैं? Export of goods minus import of goods. जितने गुड्स हमने एक्सपोर्ट किए बाहर कंट्रीज में बेचे, माइनस हमने कितना इंपोर्ट किया। ओके, इस तरह से हम बैलेंस ऑफ ट्रेड को कैलकुलेट करते हैं। It is a component of current account of balance of payment. ये चीज भी आपको याद रखनी है। जो हमारे पास बैलेंस ऑफ ट्रेड है ये किसका कंपोनेंट है? ये कंपोनेंट है बैलेंस ऑफ पेमेंट का, और ये किस कैटेगरी में आता है? करंट अकाउंट में ये फॉल करता है, जिसको हम अभी आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे।
नाउ जब हम बोट के नाम को देखते हैं यानी बैलेंस ऑफ ट्रेड, हमें यह लगता है बैलेंस ऑफ ट्रेड हमेशा बैलेंस होता है, बट ऐसा नहीं होता है। बैलेंस ऑफ ट्रेड सरप्लस भी हो सकता है और डेफिसिट भी हो सकता है और बैलेंस भी हो सकता है। नाउ सरप्लस कब होता है? If the export of a country exceed its import, जब एक्सपोर्ट ज्यादा होगा और इंपोर्ट कम होगा। जैसे अगर हम इंडिया की बात करेंगे, अगर इंडिया का एक्सपोर्ट ज्यादा है और इंपोर्ट कम है, उस वक्त हम ये कह सकते हैं देयर इज ट्रेड सरप्लस या फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड। इसी तरह से जब हमारे पास इंपोर्ट, जो हम बाहर से चीजें मंगवाते हैं, वो ज्यादा हो और हम बेचने वाले कम हैं, उस वक्त क्या होगा? अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड, या हम इसको कहते हैं ट्रेड डेफिसिट। यहां पे आपको एक चीज याद रखनी है, जब कोई टूरिस्ट, जैसे अमेरिका का कोई टूरिस्ट इंडिया में आया और वो अपने साथ कोई चीजें लेके आया, उनको हम इंपोर्ट में नहीं डालते हैं। या इंडिया का कोई टूरिस्ट बाहर चला गया, अपने साथ जैसे, अ, कोई पानी की बोतल ली, बैग्स लिए, उसको हम एक्सपोर्ट की कैटेगरी में नहीं डालते हैं। ये आपको याद रखना है। उसके बाद जो हमारे पास बोट है, बैलेंस ऑफ ट्रेड है, इसको हम ट्रेड बैलेंस या कमर्शियल बैलेंस या नेट एक्सपोर्ट के नाम से भी जानते हैं। तो यह था हमारे पास बैलेंस ऑफ ट्रेड। अब हम डिस्कस करेंगे बैलेंस ऑफ पेमेंट्स, जो हमारा आज का सबसे मेन एंड इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नाउ बैलेंस ऑफ पेमेंट्स, जिसको हम शॉर्ट में बोप कहते हैं, BOP is a statement of accounts showing all monetary transactions of a country with the rest of the world. Balance of trade में सिर्फ transaction relating to import and export of goods, यानी जो विजिबल हैं, ओके, उन्हीं की बात होती है। लेकिन जो हमारे पास बैलेंस ऑफ पेमेंट्स है, ये काफी ज्यादा वाइड टॉपिक है। ये एक ऐसी स्टेटमेंट है जहां पे हम जितनी भी मॉनेटरी ट्रांजैक्शन एक कंट्री की रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ होती हैं, उन तमाम ट्रांजैक्शन को हम क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं। और इसका टाइम पीरियड जनरली क्या होता है, 1 ईयर। इन मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस को हम ब्रॉडली 4 कैटेगरीज में क्लासिफाई करते हैं। पहला, export and imports of goods, यानी transaction relating to export and import of goods, यानी कि जो हमने अभी बैलेंस ऑफ ट्रेड में पढ़ा वो भी इसके अंदर इंक्लूड होता है। उसके बाद export and import of services, ये एडिशनल जो बैलेंस ऑफ ट्रेड में इंक्लूड नहीं होता था, यहां पे export and import of services ये भी इंक्लूड होता है।
ओके, उसके बाद transaction relating to international sale and purchase of financial assets. Now जब इंटरनेशनल लेवल पे सेल एंड परचेज होती है किसकी? फाइनेंशियल एसेट्स की, कहां पे? शेयर मार्केट्स में, जैसे स्टॉक्स हो गया, बॉन्ड्स हो गया, उनकी जो ट्रांजैक्शन होती है वो भी हम बैलेंस ऑफ पेमेंट में इंक्लूड करते हैं। उसके बाद international sale and purchase of real assets, जो रियल एसेट्स है जैसे प्लांट है, कोई मशीनरी है, उसके रिलेटिंग भी जो ट्रांजैक्शन होती है वो भी हम कहां पे डालते हैं? बैलेंस ऑफ पेमेंट स्टेटमेंट में। ओके, आपने चार चीजें याद रखी। पहले export and import of goods, उसके बाद सर्विसेज के related, then financial assets and then real assets. Okay, now अब हम डिस्कस करेंगे components of balance of payments account. Balance of payments account के दो मेन कंपोनेंट है, एक हमारे पास है करंट अकाउंट एंड सेकंड हमारे पास है कैपिटल अकाउंट। बट जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की न्यू क्लासिफिकेशन है उसके मुताबिक जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स है उसके तीन कंपोनेंट है। पहला current account, second financial account, ये एक एडिशनल है जो अभी आरबीआई पब्लिश नहीं करता है, बिकॉज एट प्रेजेंट जो आरबीआई है वो अभी पुरानी क्लास, क्लासिफिकेशन के तहत डेटा को पब्लिश करता है। नाउ ये जो नया अकाउंट है फाइनेंशियल अकाउंट, इसके अंदर क्या इंक्लूड होता है? All transaction arising on account of trade in financial assets. Financial assets की सेलिंग या परचेजिंग जो भी शेयर मार्केट में होता है उसका अलहदा से रिकॉर्ड होगा और वो किस अकाउंट में हम डालेंगे? फाइनेंशियल अकाउंट में। किसके मुताबिक? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के मुताबिक। ठीक है, ये आपको याद रखना है। फाइनेंशियल एसेट्स जैसे हमारे पास डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, अगर कोई बाहर की कंट्री हमारे इंडिया में इन्वेस्टमेंट करे थ्रू एफडीआई यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ठीक है, वो हम किस में डालेंगे? फाइनेंशियल एसेट्स में। नाउ अगर इसके रिलेटेड एग्जामिनेशन में आपसे क्वेश्चन पूछा जाए और फॉर एग्जांपल आपके पास लिखा है बॉन्ड्स, बॉन्ड्स को हम किस कैटेगरी में डालते हैं, इसके रिलेटिंग जो भी ट्रांजैक्शन होती है, और आपके पास ऑप्शन है current account, capital account and financial account, उस केस में आप क्या करोगे? फाइनेंशियल अकाउंट को टिक करोगे। अगर आपके पास फाइनेंशियल अकाउंट नहीं होगा उस केस में आपको कैपिटल अकाउंट को टिक करना है, because according to Reserve Bank of India जो हमारे पास फाइनेंशियल एसेट्स के रिलेटिंग जितनी भी ट्रांजैक्शन होती है वो किसके अंदर इंक्लूड होती है? कैपिटल अकाउंट के अंदर इंक्लूड होती है। ओके, नाउ अब हम इन अकाउंट्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे।
सबसे पहले हमारे पास है current account. Now current account records receipts and payments of foreign exchange on account of such transactions which do not impact asset liability status of a country in relation to the rest of world. Current account में हम तमाम उन ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं जो कि एक कंट्री के एसेट एंड लायबिलिटी स्टेटस पे कोई भी इंपैक्ट नहीं डालते हैं, यानी ऐसी ट्रांजैक्शन जिनसे नहीं तो कोई एसेट इंक्रीज होगा और नहीं एक कंट्री के ऊपर कोई लायबिलिटी आएगी, यानी उसको वो रिपे करना है, यानी कि ऐसी रिसीट्स जिनसे कोई भी लायबिलिटी क्रिएट न हो। If India is receiving 100 crore, अब ये 100 करोड़ वापस न देने पड़े, बिकॉज अगर ये 100 करोड़ वापस देने पड़े इसका मतलब they are creating liability. Okay, या अगर हम कोई पेमेंट करें उसकी वजह से भी एसेट एंड लायबिलिटी के ऊपर कोई भी इंपैक्ट न पड़े, ऐसी ट्रांजैक्शंस को हम किसके अंदर रिकॉर्ड करते हैं? करंट अकाउंट के अंदर रिकॉर्ड करते हैं। नाउ अब हम देखेंगे करंट अकाउंट के क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं। फर्स्ट हमारे पास है export and import of goods. Current account में transaction relating to export and import of goods उसको रिकॉर्ड किया जाता है, जिसको हम विजिबल ट्रेड या मर्चेंडाइज भी कहते हैं। जैसे हमारे पास सेलफोन्स हो गया या मशीनरी हो गया, इनके रिलेटेड जो भी ट्रांजैक्शन होती है, आइदर रिसीट है या पेमेंट है, उसको हम कहां पे रिकॉर्ड करते हैं? करंट अकाउंट में रिकॉर्ड करते हैं। या आप इसको सिंपली बैलेंस ऑफ ट्रेड भी कह सकते हो। नाउ जिस तरह से कोई इंडिविजुअल होता है उसके पास अगर करंट अकाउंट होगा तो उसके दो कॉलम होंगे, एक होगा डेबिट साइड, एक होगा क्रेडिट साइड। डेबिट यानी नेगेटिव एंड क्रेडिट यानी पॉजिटिव साइड, ठीक है। इसी तरह से जो Balance Of Payments का करंट अकाउंट है इसके भी दो कॉलम है, एक हो गया हमारे पास डेबिट या नेगेटिव साइड एंड सेकंड हमारे पास हो गया क्रेडिट। जो भी रिसीट्स आती हैं यानी जो हमारे अकाउंट में आता है वो किस साइड चला जाता है? वो क्रेडिट यानी पॉजिटिव साइड। और जो हम इंपोर्ट करते हैं यानी जब हम कोई सेलफोन बाहर से इंपोर्ट करेंगे हम उसके लिए पे करेंगे, वो किस में आता है? डेबिट में आता है। एक्सपोर्ट क्रेडिट में आता है और इंपोर्ट डेबिट में आता है। इसी तरह से सेकंड कंपोनेंट हमारे पास है export and import of services, जिसको हम इनविजिबल ट्रेड भी कहते हैं।
नाउ जब भी हम कोई सर्विस प्रोवाइड करेंगे आउट ऑफ द कंट्री, जैसे मेरा कोई स्टूडेंट है अमेरिका में, मैं उसको पढ़ा रहा हूं, जब वो मुझे पेमेंट करेगा वो कंट्री के बैलेंस ऑफ पेमेंट में किस साइड जाएगा? क्रेडिट वाली साइड जाएगा। ओके, और अगर मैं किसी के पास पढ़ूंगा, जैसे मेरा कोई टीचर है अमेरिका में, मैं उसको पेमेंट करूंगा, वो किस साइड जाएगा? डेबिट। यानी जब हम सर्विस प्रोवाइड करेंगे तो एक्सपोर्ट, जब हम सर्विस इंपोर्ट करेंगे यानी हम किसी की सर्विस यूज करेंगे जो आउट ऑफ द कंट्री रहता है, किस साइड आएगा वो? डेबिट साइड में। नाउ हमारे पास जो सर्विस है या तो फैक्टर सर्विस हो सकती है या नॉन फैक्टर सर्विस। नाउ हमने ऑलरेडी पढ़ा है, हम जानते हैं there are four factors of production, land, labour, capital and entrepreneur. वो जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं उस वजह से जो इनकम जनरेट होती है उसी को हम कहते हैं फैक्टर इनकम, या जो हम पेमेंट उनको करते हैं जो हमारे पास फोर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उसी को हम क्या कहते हैं? फैक्टर पेमेंट। अगर हम बात करेंगे बैलेंस ऑफ पेमेंट्स अकाउंट की, फैक्टर ऑफ इनकम्स को हम क्लासिफाई करते हैं as investment income and compensation of employees. Now investment income में हम क्या इंक्लूड करते हैं? Rent, interest and profit. Okay, and second compensation of employees, यानी जो एम्प्लॉइज को सैलरी मिलती है। ठीक है, ये हमारे पास क्या हो गया? फैक्टर सर्विसेज। इसी तरह से हमारे पास है non factor services. Now factor services के अलावा जो भी सर्विसेज हैं उनको हम कहते हैं नॉन फैक्टर सर्विसेज, जैसे इंश्योरेंस है या बैंकिंग सर्विसेज है। जैसे इंडिया के बैंक अमेरिका में है, वो अमेरिकन लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, वो कौन सी सर्विसेज है? नॉन फैक्टर सर्विसेज। इसी तरह से थर्ड कंपोनेंट हमारे पास है करंट ट्रांसफर्स। नाउ ट्रांसफर क्या होती है? ट्रांसफर एक यूनिलेटरल पेमेंट्स होती है जहां पे हमें कोई भी मेहनत नहीं लगती है। जब हमने नेशनल इनकम को डिस्कस किया वहां पे हमने इसके बारे में पढ़ा था। ट्रांसफर में हम क्या क्या इंक्लूड करते हैं? गिफ्ट, जैसे अमेरिका से किसी ने मेरे लिए गिफ्ट भेजा, या ग्रांट्स है, रेमिटेंसेस है। इंडिया के लोग बाहर काम करते हैं, फिर वो अपने घर वालों को पैसे भेजते हैं, वो किसमें आ गया? रेमिटेंसेस। ठीक है, ये सारी ट्रांजैक्शन, इसके रिलेटेड जो भी ट्रांजैक्शन होती है वो किसमें आती है? करंट अकाउंट में। अब आपने याद रखा करंट अकाउंट में क्या क्या इंक्लूड होता है? Transaction relating to export and imports of good. Second हमारे पास Import and export of services, फिर सर्विसेज फैक्टर सर्विसेज भी हो सकती है या नॉन फैक्टर सर्विस भी हो सकती है। उसके बाद करंट ट्रांसफर, जितनी भी यूनिलेटरल ट्रांसफर्स है, चाहे गिफ्ट हो, कोई ग्रांट, कोई हमें हेल्प करे, या रेमिटेंसेस, जैसे इंडिया के लोग बाहर हैं फिर वहां पे वो कमाते हैं और घर पे पैसे भेजते हैं, इनके रिलेटेड जो भी ट्रांजैक्शन होती है वो किसमें इंक्लूड होती है, वो होती है करंट अकाउंट में इंक्लूड। नेक्स्ट अब हम डिस्कस करेंगे कैपिटल अकाउंट। नाउ जिस तरह से हमने पढ़ा था, करंट अकाउंट ऐसी ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करता है जो कि एक कंट्री के एसेट्स एंड लायबिलिटी के ऊपर कोई भी इंपैक्ट नहीं डालता है, यानी जिन ट्रांजैक्शंस की वजह से एसेट एंड लायबिलिटीज के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। जस्ट इसी का अपोजिट है कैपिटल अकाउंट। कैपिटल अकाउंट उन तमाम ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करता है which cause a change in the asset or liability of the residents of the country, जिनकी वजह से एसेट या लायबिलिटी इंक्रीज या डिक्रीज हो, ऐसी ट्रांजैक्शन कैपिटल अकाउंट रिकॉर्ड करता है। नाउ कैपिटल अकाउंट के क्या-क्या कंपोनेंट्स है? कैपिटल अकाउंट के दो इंपॉर्टेंट एंड मेन कंपोनेंट्स है। पहला हमारे पास है borrowings and lending to and from abroad. चाहे हम बाहर किसी कंट्री से बोरो करें या हम किसी कंट्री को लैंड करें, इसके रिलेटेड जो भी ट्रांजैक्शन होगी वो किसमें इंक्लूड होगी, वो कहां पे रिकॉर्ड होगी, कैपिटल अकाउंट में। इसी तरह से investment to and from abroad, चाहे इंडियन किसी बाहर कंट्री में इन्वेस्टमेंट करे या बाहर वाले हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट करे, इनके रिलेटेड जो भी ट्रांजैक्शन होती है वो भी किसमें होती है, कैपिटल अकाउंट में रिकॉर्ड होती है। नाउ जब भी हम किसी कंट्री से बोरो करते हैं, बोरोइंग को हम टू कैटेगरीज में क्लासिफाई करते हैं। पहला हमारे पास है external commercial borrowing and second category हमारे पास है एक्सटर्नल असिस्टेंस। नाउ पहले कैटेगरी में क्या है, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग। जब हम किसी कंट्री से लोन लेते हैं और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो रहता है मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट, यानी कि जो इंटरनेशनल मनी मार्केट में इंटरेस्ट रेट होता है वही कंट्री वो रेट हमें चार्ज करे तो वो किस कैटेगरी में आएगा, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरिंग। बट जब वो कंट्री हमें थोड़ी कंसेशन देगी, अगर इंटरनेशनल मनी मार्केट में एट परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है। अगर हम फॉर एग्जांपल यूएस से लोन ले रहे हैं, बोरो कर रहे हैं और वो हमें फाइव परसेंट इंटरेस्ट रेट रखे, तो वो हमारे पास किस कैटेगरी में आएगा? एक्सटर्नल असिस्टेंस। जिस तरह से हमने करंट अकाउंट में पढ़ा, करंट अकाउंट के दो कॉलम, एक साइड से डेबिट एक साइड से क्रेडिट, इसी तरह से जो हमारे पास कैपिटल अकाउंट है यहां पे भी हमारे पास दो कॉलम बनेंगे, एक हमारे पास डेबिट वाला यानी नेगेटिव और दूसरा क्रेडिट यानी पॉजिटिव साइड। जब हम किसी कंट्री से बोरो करेंगे यानी रिसीट्स ऑफ लोन, जब हम लोन रिसीव करेंगे वो आएगा हमारे पास क्रेडिट वाली साइड में, और जब हम किसी कंट्री को लैंड करेंगे वो किस साइड जाएगा? डेबिट। ओके, इसी तरह से जब कोई फॉरेनर हमारी कंट्री में इन्वेस्ट करेगा वो आएगा क्रेडिट वाली साइड यानी इनफ्लो हो रहा है, और जब इंडियन बाहर की शेयर मार्केट में बाहर किसी कंट्री में इन्वेस्ट करेंगे वो किसमें आएगा? डेबिट, यानी यहां से आउटफ्लो हो रहा है। नाउ कोई भी फॉरेनर हमारी कंट्री में इंडिया में किस तरह से इन्वेस्ट कर सकता है? जनरली या तो वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के थ्रू इन्वेस्ट करेगा या फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट, जिसको हम फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट भी कहते हैं। Now foreign direct investment and foreign institutional investment, इसके बारे में जब हमने कैपिटल मार्केट पढ़ा वहां पे डिटेल में डिस्कस किया था, यहां पे भी हम डिस्कस करेंगे। देखो, foreign direct investment and foreign institutional investment दोनों कैटेगरी में कोई फॉरेनर किसी दूसरी कंट्री में इन्वेस्ट कर रहा है, यानी यहां पे भी और यहां पे भी कोई यूएस वाला let us suppose that India में इन्वेस्ट कर रहा है। अब इन दोनों इन्वेस्टमेंट में क्या डिफरेंस है उसको हम थोड़ा सा यहां पे डिस्कस करेंगे। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में कोई फॉरेनर हमारी कंपनी में यानी इंडियन कंपनी में जब इन्वेस्ट करेगा वो अपने साथ क्या-क्या लाएगा? फंड्स भी लाएगा, रिसोर्सेज भी लाएगा, टेक्नोलॉजी भी लाएगा, सब कुछ वो लाएगा, बिकॉज उसको उस कंपनी के ऊपर क्या मिलेगा? कंट्रोल मिलेगा। जब वो एफडीआई के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेगा हमारी कंपनी में, उसको हमारी कंपनी के अंदर कंट्रोल मिलेगा, ऑनरशिप मिलेगी। ओके, बट जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट है या फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है, यहां पे कोई फॉरेनर हमारे शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करेगा, सिर्फ फंड्स ट्रांसफर होंगे, because let us suppose that वो शेयर खरीदेगा या स्टॉक खरीदेगा, वो क्या करेगा? सिर्फ फंड्स ट्रांसफर करेगा, इसलिए उसको कंपनी के ऊपर कोई भी कंट्रोल नहीं रहेगा। अकॉर्डिंग टू मायाराम कमेटी, जो हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसने क्या डिफरेंस बताया है? Foreign investment of ten percent or more.
जब कोई फॉरेनर हमारी किसी कंपनी में, लिस्टेड कंपनी यानी जो शेयर मार्केट में लिस्ट होगी, उस कंपनी में 10% या 10% से ज्यादा करेगी, वो आएगा हमारे पास फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। और जब वो 10% से कम इन्वेस्टमेंट करेगी वो किसमें आएगा? फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, या आप कह सकते हो foreign institutional investment. Capital account के कुछ और कंपोनेंट्स हैं, अब हम उन कंपोनेंट्स को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट हमारे पास है एनआरआई डिपॉजिट्स। नाउ एनआरआई डिपॉजिट्स क्या होता है? जब कोई नॉन रेजिडेंट इंडियन अपने सरप्लस फंड्स को किसी इंडियन बैंक में जमा करे, डिपॉजिट करे, उसी को हम कहते हैं एनआरआई डिपॉजिट्स। और ये किसमें रिकॉर्ड होता है? ये रिकॉर्ड होता है कैपिटल अकाउंट में। इसको हम एक एग्जांपल से समझेंगे। लेट अस सपोज दैट कोई इंडियन है और वो काम करता है यूएस में, ठीक है। अब यूएस में इंडियन बैंक की कोई ब्रांच है, जैसे स्टेट बैंक, आप ये समझो एसबीआई की ब्रांच है कहां पे? यूएस में। अब ये जो इंडियन यूएस में रह रहा है, इसने अपना अकाउंट कहां पे खोला? एसबीआई में, यानी वो बैंक जो कहां पे है? यूएस में है, एसबीआई की ब्रांच यूएस में है। इसने इसमें अकाउंट खोला। हालांकि वो खोलना किसमें चाहिए था? यूएस का कोई बैंक होगा उसमें खोलना चाहिए था, लेकिन उसने अपने ही बैंक को वहां पे भी याद रखा और अपने डिपॉजिट कहां पे रखने लगा? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो कि यूएस में है। उस डिपॉजिट को हम कहेंगे एनआरआई डिपॉजिट्स। नाउ यहां पे आपको एक चीज याद रखनी है। लेट अस सपोज दैट कोई इंडियन है और वो कहां रह रहा है? यूएस में रह रहा है, ठीक है। बट वो यहां पे क्या करता है, यूएस में रह के जब वो पैसे कमाता है वो डायरेक्ट अपने घर वालों को पैसे भेजता है, यानी जो इंडिया का कोई बैंक यूएस में है उसमें वो पैसे जमा नहीं करता है, बल्कि डायरेक्ट वो अपने घर वालों को पैसे भेज देता है। Let us suppose that through Western Union वो भेजता है। तो उस केस में वो जो अपने घर वालों को पैसे भेजेगा वो किस कैटेगरी में आएगा? फॉरेन रेमिटेंसेस में। उस केस में वो इंक्लूड होगा करंट अकाउंट में। ओके, यहां पे आपने एक चीज याद रखी, अगर वो इंडियन यूएस में ही इंडियन बैंक में जो इंडिया बैंक की ब्रांच वहां पे होगी उसमें पैसे जमा करेगा, फिर आएगा वो एनआरआई डिपॉजिट्स और उसको हम इंक्लूड करेंगे कैपिटल अकाउंट में। बट अगर वो डायरेक्टली अपने घर वालों को पैसे भेजेगा वो किसमें आएंगे फिर? करंट अकाउंट में, यानी फॉरेन रेमिटेंसेस में वो इंक्लूड होंगे। नेक्स्ट कंपोनेंट हमारे पास है banking capital other than NRI deposits. Now banking capital refers to foreign assets held by Indian commercial banks. Now banking capital में हम क्या इंक्लूड करते हैं? फॉरेन एसेट्स जो इंडियन कमर्शियल बैंक्स के पास है।
जैसे अगर कोई यूएस सिटीजन है, वो इंडिया के किसी कमर्शियल बैंक से लोन लेता है, जब वो लोन लेगा तो उसको कोई चीज गिरवी रखनी पड़ेगी, वो किसमें आएगा? फॉरेन एसेट्स में। अगर वो लोन वापस नहीं दे पाया, जो इंडियन कमर्शियल बैंक है वो उस फॉरेन एसेट को बेच देगा और उससे क्या होगा? Inflow of foreign exchange. Okay, next हमारे पास है short term trade credit. Short term trade credit क्या होता है? जब कोई इंटरनेशनल मार्केट से कोई चीज खरीदता है, कुछ गुड्स खरीदता है, बट इमीडिएटली वो पेमेंट नहीं करता है, बल्कि लेट अस सपोज दैट एक या दो महीने के बाद पेमेंट करता है, तो वो उसके ऊपर क्या आती है? एक लाइबिलिटी क्रिएट होती है कि मुझे पैसे वापस करने हैं। ये जो ट्रांजैक्शन होती है ये भी किसके अंदर इंक्लूड होती है? कैपिटल अकाउंट में इंक्लूड होती है। अब आपने क्या याद रखा, कैपिटल अकाउंट में क्या-क्या इंक्लूड होता है? सबसे पहले बोरोइंग या लेंडिंग, ओके, उसके बाद इन्वेस्टमेंट, उसके बाद NRI deposits, then banking capital and then short term credit. Okay, hope you guys understand. Next एक और इंपॉर्टेंट कंपोनेंट Balance Of Payment का वो है रिजर्व अकाउंट। नाउ किसी भी कंट्री का रिजर्व अकाउंट कहां पे होता है? अपने सेंट्रल बैंक के पास। जैसे अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया का जो रिजर्व अकाउंट है वो कहां पे है? आरबीआई के पास। रिजर्व अकाउंट डील करता है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, जो भी गवर्नमेंट के फाइनेंशियल एसेट्स होते हैं वही उस रिजर्व अकाउंट में रहते हैं। नाउ इस रिजर्व अकाउंट का क्या काम है, यहां पे मैं आपको एग्जांपल देके समझाता हूं। नाउ जो हमारे पास करंट अकाउंट है, जब करंट अकाउंट में कोई भी डेफिसिट आता है, यानी कि जब इंपोर्ट ज्यादा होता है एंड एक्सपोर्ट कम होता है, जैसे लेट अस सपोज दैट अगर हमने 20 करोड़ का इंपोर्ट किया एंड सिर्फ 10 करोड़ का हमने एक्सपोर्ट किया, यानी हमने बाहर की कंट्रीज को सिर्फ 10 करोड़ का माल बेचा और वहां से हमने 20 करोड़ का माल खरीदा। अब यहां पे हमें 10 करोड़ की जरूरत पड़ेगी। अब ये 10 करोड़ कहां से आएंगे? इसके लिए हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो हम बोरो करेंगे या हमारे पास कोई एसेट होगा हम उसको बेच देंगे, वहां से पैसे देके हम इस इंपोर्ट पे जो हमें 10 करोड़ का फर्क पड़ा था उसको पे करेंगे। ठीक है। नाउ अब हम जो हमारे पास करंट अकाउंट में जो हमने पे करना है, इसको बैलेंस करना है, वो कहां से करेंगे? कैपिटल अकाउंट से। कैपिटल अकाउंट से कैसे? बिकॉज या तो हमें उधार लेना पड़ेगा, वो भी कंपोनेंट है कैपिटल अकाउंट का, या हम कोई एसेट बेच देंगे, उससे क्या होगा? एसेट में कमी होगी, चाहे एसेट में कमी हो या कोई लाइबिलिटी क्रिएट हो, वो किससे होता है? वो सारा होता है कैपिटल अकाउंट में। यानी आपने एक चीज याद रखी, जब भी करंट अकाउंट में कोई भी चेंज आती है, कोई भी डेफिसिट होता है, उसको हम कहां से फुलफिल करते हैं? कैपिटल अकाउंट से। ठीक, यहां से एक क्वेश्चन अराइज होता है, अगर एक ऐसी सिचुएशन हो, ना ही हमें कोई लोन दे रहा हो और ना ही हमारे पास कोई एसेट है जिसको हम बेच सकते हैं, तो यहां पे आता है फिर काम रिजर्व अकाउंट का। यानी जो आरबीआई के पास रिजर्व होता है, जो फाइनेंशियल एसेट्स आरबीआई के पास रिजर्व होंगे, हम वहां से विड्रा करेंगे और फिर जो हमारे पास करंट अकाउंट होगा उसकी जो डेफिसिट होगा उसको हम पूरा करेंगे। So any withdrawal from reserve is recorded on the positive side या क्रेडिट साइड। यहां पे भी आपको एक चीज याद रखनी है, आप ये सोच रहे होंगे जब हम कोई चीज विड्रा करेंगे तो वो डेबिट साइड में आना चाहिए, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है। बट यहां पे आपको इस सेकंड पॉइंट पे देखना होगा, जो हमारे पास चेंजेस रिजर्व में आती हैं उसको हम कहां पे रिकॉर्ड करते हैं? Balance Of Payment में रिकॉर्ड करते हैं। इसलिए जब हम रिजर्व से विड्रा करेंगे तो डेफिनेटली हम कहां पे, या तो करंट अकाउंट में पैसे डालेंगे या कैपिटल अकाउंट में। इसका मतलब इन दो अकाउंट में क्या हो गया? क्रेडिट हो गया। इसीलिए जब हम रिजर्व से कोई भी विड्रा करेंगे वो किस साइड में आएगा? पॉजिटिव या क्रेडिट साइड में। ओके, इसी तरह से any addition to these reserve is recorded on the negative या डेबिट साइड। जब यहां पे हमें सरप्लस होगा तो हम यहां से पैसे निकालेंगे और कहां पे रखेंगे? रिजर्व में रखेंगे, यानी यहां से क्या हो गया? डेबिट हो गया। इसलिए उस ट्रांजैक्शन को हम कहां पे रखेंगे? नेगेटिव या डेबिट साइड में रखेंगे। ठीक, नाउ जो हमारे पास रिजर्व अकाउंट है ये मिला होता है IMF, SDR and reserve and monetary gold, इन तीनों को मिला के ये हमारे पास थ्री अकाउंट्स हैं। इन तीनों अकाउंट्स को मिला के हमारे पास बनता है द रिजर्व अकाउंट. Now IMF यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इस अकाउंट में क्या आता है? कंटेन परचेज एंड रिपर्चेज, यानी कि जब हम अगर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से कोई लोन लेंगे या हम उनको कोई पेमेंट करेंगे, वो सारी ट्रांजैक्शन इसी अकाउंट में रिकॉर्ड रहती है। सेकंड कंपोनेंट रिजर्व अकाउंट का है एसडीआर।
इसकी आपको फुल फॉर्म भी याद रखनी है, special drawing rights. Now SDRs क्या होता है? एसडीआर सिंपली एक कोटा होता है आईएमएफ के पास हर एक मेंबर कंट्री का, जिसके थ्रू वो इंटरनेशनल पेमेंट्स को सेटल करती है। नाउ एसडीआर एक बास्केट ऑफ करेंसीज है जिसमें फाइव करेंसीज है। कौन कौन सी? यूएस डॉलर, इसको आप नोट डाउन कीजिएगा, यूरो, ठीक है, उसके बाद Japanese yen, Japanese yen, okay, and then pound sterling, ठीक है, इसको आप नोट डाउन करो, पाउंड स्टर्लिंग। उसके बाद जो फिफ्थ करेंसी है जो कि 2016 में इंक्लूड हुई थी वो है चाइनीज रिमेनबी, चाइनीज रिमेनबी, इसको भी आप नोट डाउन कीजिएगा, चाइनीज रिमेनबी, ठीक है, इसको इंक्लूड किया गया था 2016 में। सिंपली आपने क्या याद रखा, स्पेशल ड्राइंग राइट्स एक बास्केट है करेंसीज का जिसके थ्रू इंटरनेशनल पेमेंट्स को सेटल किया जाता है। ओके, तो ये था हमारे पास रिजर्व अकाउंट। नेक्स्ट हमारे पास है disequilibrium in the balance of payments. Now जो Balance Of Payments है ये बैलेंस भी हो सकता है या डिसइक्विलिब्रियम में भी हो सकता है। डिसइक्विलिब्रियम की हमारे पास दो सिचुएशन है। एक हो गया हमारे पास surplus in the balance of payment, जब क्रेडिट ज्यादा हो एंड डेबिट कम हो, यानी कि current account and capital account में जो भी क्रेडिट हुआ है वो ज्यादा है एंड डेबिट कम हुआ है, उस केस में बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होगा, सरप्लस होगा। उस केस में क्या होगा, यहां से फिर डेबिट करेंगे और रिजर्व अकाउंट में हम जमा करेंगे। ठीक, सेकंड सिचुएशन क्या पॉसिबल हो सकती है, a deficit in balance of payment, जब टोटल पेमेंट्स ज्यादा हो as compare to total receipts, यानी कि जब क्रेडिट कम हो एंड डेबिट ज्यादा हो, उस केस में जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स होगी वो डेफिसिट होगी। अब इसको हम किस तरह से फुलफिल करेंगे, हम रिजर्व अकाउंट से विड्रा करेंगे एंड Balance Of Payment में हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे, यानी पॉजिटिव साइड करेंगे। ठीक है, उस, उस तरह से हम बैलेंस ऑफ पेमेंट को बैलेंस कर सकते हैं।
नेक्स्ट दो और इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं relating to balance of payments account, which is autonomous and accommodating transactions, या आप इसको कह सकते हो autonomous and accommodating items. Now सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे autonomous items. Now it refers to such BOP transactions which are undertaken with a view to making profits.
ऑटोनोमस आइटम्स वो ट्रांजैक्शंस हैं जब हम उन ट्रांजैक्शंस को करते हैं तो हमारे माइंड में क्या होता है? प्रॉफिट। सिंपली आप याद रखोगे जो भी ट्रांजैक्शंस करंट अकाउंट में होती हैं एंड कैपिटल अकाउंट में होती हैं वो तमाम ट्रांजैक्शन किस कैटेगरी में आती हैं? ऑटोनोमस आइटम्स। देखो जब हम इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करते हैं गुड्स का, सर्विसेज का या ट्रांसफर पेमेंट, हर एक में हमारे माइंड में क्या होता है? प्रॉफिट। या अगर आप कैपिटल अकाउंट की बात करोगे, जब भी हम किसी से लोन लेते हैं या कोई हमारे में इन्वेस्टमेंट करेगा या हम किसी कंट्री में इन्वेस्टमेंट करेगा, हमेशा क्या होता है? प्रॉफिट माइंड में होता है। इसीलिए इन ट्रांजैक्शंस को हम ऑटोनोमस आइटम्स या ऑटोनोमस ट्रांजैक्शंस कहते हैं। नाउ ऑटोनोमस आइटम, इन्हीं की वजह से, इन्हीं ट्रांजैक्शंस की वजह से बैलेंस ऑफ पेमेंट में सरप्लस भी होता है एंड डेफिसिट भी होता है, ठीक। एंड इन आइटम्स को हम क्या कहते हैं? एबो द लाइन आइटम्स। याद रखना है आपको, ऑटोनोमस आइटम्स को हम एबो द लाइन आइटम्स भी कहते हैं। सेकंड टर्म हमारे पास है accommodating items. Now accommodating items या आपको हो accommodating transaction, on the other hand refers to such transactions which are undertaken by the central bank of a country with a view to correcting balance of payment imbalance. Now, जब भी किसी कंट्री का सेंट्रल बैंक कोई ट्रांजैक्शन करता है, किसकी वजह से? जब बैलेंस ऑफ पेमेंट में कोई इंबैलेंस होता है, कोई डेफिसिट होता है, उस डेफिसिट को रेस्टोर करने के लिए जो ट्रांजैक्शन की जाती है उसको हम क्या कहते हैं? एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शंस या एकोमोडेटिंग आइटम। यानी जो भी ट्रांजैक्शन, जो भी पेमेंट या रिसीट रिजर्व अकाउंट से होती है वो किस कैटेगरी में आएगा? एकोमोडेटिंग आइटम। सिंपल आपने याद रखा, current account and capital account, इनके रिलेटेड जो भी ट्रांजैक्शन आई होंगी वो उनको हम कहेंगे ऑटोनोमस ट्रांजैक्शंस, ठीक है। एंड रिजर्व अकाउंट से जो भी कोई ट्रांजैक्शन होगी वो आएगी एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शंस, ओके। और इसको हम बिलो द लाइन आइटम भी कहते हैं। जो हमारे पास ऑटोनोमस आइटम है ये आएगा above the line item and accommodating item किसमें आएगा? बिलो द लाइन आइटम्स, ठीक। जो भी बैलेंस ऑफ पेमेंट में कोई डेफिसिट होगा उसको हम थ्रू रिजर्व अकाउंट या एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शंस के थ्रू किस तरह से उसको हम फुलफिल कर सकते हैं, जो डेफिसिट आएगा उसको हम किस तरह से मीट कर सकते हैं। या तो हम फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, जो सेंट्रल बैंक के पास, जो आरबीआई के पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होगा उसके थ्रू वो कर सकता है।
या हम बोरो कर सकते हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, या इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अलावा भी कोई भी फॉरेन मॉनेटरी अथॉरिटी होगी, वहां से हम बोरो करके जब हम इसको जो हमारे पास बैलेंस ऑफ पेमेंट में इंबैलेंस होगा तो वो किस कैटेगरी में आएगा, एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शंस। तो ये था हमारे पास आज के टॉपिक में। आज का टॉपिक यहीं पे खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड क्लासमेट के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.